हमारे स्वानन न्यूज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाईए और देखिए स्वानन न्यूज के वीडियो सबसे पहले आपके मूबाइल स्क्रीन पर नमस्कार में सरिता पवार स्वानन न्यूज में आप सभी का स्वागत है चर्चत होगी ही उल्लासनगर के गोल मेदान में हर साल की तरह इस साल भी आनंद मेले का अज़न किया गया है इस मेले में बच्चों के लिए क्या कर्शन है इस पर स्वानन की प्रतिनीदी नेहा पार्चा की रिपोर्ट कर्शन भी आनंद में डिएक रिएक वामन तो है इस प्रिएश ठीप बच्चों के ख़्ट कर दो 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 झाल झाल जैसे कि आप सभी को पता है कि आज की यूप में जो बच्चे हैं वो टेक्नोलोजी के कारण इतना उनको असर पड़ रहा है उनके दिमाग में कि वो दिन भर मुबाइल लेकर बीज़ रहते हैं मुबाइलों में गेम वगेरा खेलते रहते हैं पूरे दिन बस मुबाइल है आनन्द मेले का आनद उठाने के लिए हमारे साथ मेले में आए हुए कुछ नागरी के चलिए उनसे कुछ बात करते हैं अपका नम दिपाली मुंडूर आप यहां पर मेले में आकर कैसा आपको लगते हैं अच्छा लग रहा है बच्चे लोगों को लेक्या आए दिवाल रखते हमारे को अब हमारे साथ मेला आयोजन करने वाले कुछ आयोजजित है तो चलिए उनसे बात करते हैं आप कितने सालों से आनन्द मेले का आयोजन करते हैं विगत 20 सालों से उल्लाशनगर के गोलमेदान परिशर में दीवाली वेकेसं को देखते हुए यहां पे दिवाली vacation में बच्चों को चुटिया होती है और लोग चुटियों का enjoy करने कहीं बाहर जाते हैं जिसमें बहुत सारा पैसा उनका खर्च होता है इसके लिए वो सहर से दूर नहीं जाए अपने सहर में ही बच्चों को अपनी खुशिया बाटे और बच्चों के साथ में रहे इसलिए हम पिछले 20 सालों से आनन मेला का आयोजन करते हैं जहां पर बच्चे बड़े सभी के झूले हैं खाने पीने की चीजें हैं पानी का अईस्टार, खाने का अईस्क्रीम सारी चीजीं यहां पर बंदोवस रहता है मेला आयोजन करने के पिछे आपका मेन उद्देश है क्या है मेला आयोजन के पिछे हमारा मेन उद्देश यही रहता है कि सहरवासियों को एक जो पूरे दिन काम के बोज होता है मेले में घूमने से उनकी थकावट दूर हो जाती है एक थोड़ा इंटर्टेन्मेंट हो जाता है, शेर वाशियों को एक इंटर्टेन्मेंट देने के लिए हम यह मेले का आयोजन करते हैं। संडे के दिन छुट्टी होने के वज़े से गश्टेड होलिडे होने के वज़े से पबलिक अच्छी होती है।